Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। अ, हम लोग optimization टेक्निक्स पढ़ रहे हैं और हमने तीन चार optimization टेक्निक्स पढ़े। आज हम लोग अपना सबसे आखिरी optimization टेक्निक पढ़ेंगे जिसका नाम है ADAM। ऑनेस्टली ADAM ही वो optimization टेक्निक है जो सबसे ज़्यादा फेमस है और शायद सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, तो मुझे लगता है कि इसके बारे में आपको आइडिया होना बहुत ज़रूरी है। तो वही हमने इस वीडियो में कवर किया है। मैंने ADAM के पीछे जो मैथमेटिकल डिटेल्स हैं वो समझाने की कोशिश की है और साथ ही साथ हर वीडियो की तरह एनिमेशंस के थ्रू चीज़ें क्लियर करने की कोशिश की है। So let's start the video.
So guys let's start our discussion around ADAM. सबसे पहले ADAM का फुल फॉर्म देख लेते हैं। ADAM का फुल फॉर्म होता है Adaptive Moment Estimation, ठीक है। Honestly speaking ADAM is currently the most powerful optimization technique और ज़्यादातर टाइम्स आप देखोगे कि आप अगर किसी ANN या फिर CNN या फिर किसी RNN के साथ काम कर रहे हो तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप उसको ऑप्टिमाइज करते हो यूजिंग ADAM, ठीक है। अब ADAM को समझने के लिए आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए जो हमने बाकी optimization टेक्निक्स अभी तक पढ़ी उनका, ठीक है। सो हमने अभी तक इस कोर्स में S G D, batch gradient descent, mini batch gradient descent पढ़ा जो कि सबसे बेसिक टेक्निक्स हैं। उसके बाद हमने चार और टेक्निक्स पढ़ी थी। हमने पढ़ा था momentum, हमने momentum के साथ देखा था नैग, नेस्टेरोव एक्सेलरेटेड ग्रेडियंट्स, उसके बाद हमने पढ़ा था एडाग्रेड, और अभी लास्ट वीडियो में हमने देखा था RMSprop। सो अगर आपको ADAM को अच्छे ढंग से समझना है तो आपको इन सारी टेक्निक्स का आइडिया होना चाहिए। उसका रीजन ये है कि ADAM इन पुरानी टेक्निक्स से कॉन्सेप्ट्स उधार लेता है, ठीक है। तो ऑनेस्टली uh, अगर आपने नहीं देखा है तो आप इस प्लेलिस्ट में पिछले चार पांच वीडियोस देखो, आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो मैं आपको एक क्विक समरी देता हूँ कि ये पांचों टेक्निक्स की क्या खासियत है और ये कैसे काम करते हैं। तो सारी स्टोरी स्टार्ट हुई थी बैच gradient descent से। सो, अगर आपके पास एक, एक इस तरह का वैली है जहां पे आपको मिनिमा तक पहुंचना है तो बैच gradient descent क्या करता है, बहुत चुपचाप से इस वैली में उतर जाता है। The only problem is speed. Batch gradient descent उतना फास्ट काम नहीं करता है। तो यहीं पे फिर कॉन्सेप्ट आया momentum का। सो momentum का कॉन्सेप्ट क्या है कि आप पास्ट ग्रेडियंट्स को यूज करते हो फॉर योर करंट अपडेट, ठीक है। दैट इज वाई आप नोटिस करना इस वैली में आपको उतरने में जहां दस बारह इपॉक्स लग रहे हैं, वही momentum को सिर्फ दो से तीन इपॉक्स लगे होंगे। सी अराउंड फोर इपॉक्स में आप वैली में एकदम नीचे पहुँच गए बिकॉज आप momentum का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हो, आप वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हो। फिर momentum में क्या प्रॉब्लम आया, ये ऑसिलेशंस हम क्रॉस कर जा रहे हैं, फिर वापस आ रहे हैं, फिर क्रॉस कर जा रहे हैं और धीरे धीरे हम सेटल इन हो रहे हैं अपने मिनिमा पे। तो यहीं पर कॉन्सेप्ट आया फिर नैग का, नेस्टरोव एक्सेलरेटेड ग्रेडियंट्स का, जो इन ऑसिलेशंस को डैम्पन कर देता है। यू कैन सी यहाँ पे ऑसिलेशंस थोड़े ज्यादा हैं, यू वुड सी ऑसिलेशंस थोड़े ज्यादा हैं। ये देखो, ये बड़ा सा एक सर्कल बना के आप आ रहे हो, वेयर एज नैग में आप एक छोटा सर्कल बना रहे हो बिकॉज आपने ऑसिलेशंस को डैम्पन कर दिया। सी, ये मैं बोल रहा हूँ, यू कैन कंपेयर, ठीक है। तो यहाँ तक सब ठीक था, बट फिर एक नई प्रॉब्लम आई कि अगर आपके पास एक स्पार्स डेटा है या फिर एक स्पार्स कॉलम है तो क्या प्रॉब्लम होने लगता है कि अगर आप अपने बैच gradient descent को यूज कर रहे हो ऑन अ स्पार्स डेटा, तो आप कुछ इस तरीके से वैली में नीचे उतरते हो। पहले आप नॉन स्पार्स वाले कॉलम की साइड से उतरते हो और फिर आप धीरे-धीरे स्पार्स की साइड पे जाते हो। तो obviously this is not very fast. Same momentum में भी यही प्रॉब्लम होता है कि आप पहले तेजी से एक डायरेक्शन में उतरते हो, फिर तेजी से दूसरे डायरेक्शन में जाते हो। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने एडाग्रैड पढ़ा, जो इस तरह के डेटा पे सीधे उतर रहा है। ये देखो, नोटिस करना, ठीक है। बट फिर एडाग्रैड में क्या प्रॉब्लम था कि वो मिनिमा को थोड़ा सा मिस कर जाता है, क्योंकि आप एडाग्रैड में क्या करते हो, आप लर्निंग रेट को डीके करते हो, रिड्यूस करते हो, बट डीके करते करते इतना ज्यादा डीके हो जाता है कि एक पॉइंट के बाद अपडेट्स लेना ही बंद कर देता है। तो फिर इसका सॉल्यूशन था आरएमएस प्रॉप, जो एकदम परफेक्टली काम करता है और एकदम नीचे तक पहुँचता है आपके मिनिमा तक, ठीक है। तो यहाँ तक की थ्योरी हमने कवर की। अब ऑनेस्टली अगर आप सोचो तो हमने दो मेन इंटरेस्टिंग आइडियाज के ऊपर काम किया। फर्स्ट था द आइडिया ऑफ momentum और सेकंड था लर्निंग रेट डीके। यहाँ पर आप देख सकते हो कि momentum और नैग इस आइडिया के ऊपर बेस्ड है, एडाग्रैड और आरएमएस प्रॉप इस आइडिया के ऊपर बेस्ड है। अब ADAM क्या करता है कि ADAM इन दोनों ही आइडियाज को मर्ज कर देता है। कंप्यूटर साइंटिस्ट लोगों ने सोचा कि ये आइडिया अच्छा है, ये आइडिया भी अच्छा है, व्हाट इफ हम इन दोनों को मिला दें तो शायद हम और अच्छा आइडिया जनरेट कर सकते हैं। And that is the main principle behind ADAM, ठीक है। तो नेक्स्ट मैं आपको एक मैथमेटिकल इंट्यूशन दूँगा कि ADAM कैसे काम करता है।
Show you the mathematical formulation of ADAM, ठीक है। ADAM का मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन ये होता है, M T is equal to, in fact मैं आपको पहले
आ, ये दिखाता हूँ। W T plus one is equal to W T minus learning rate divided by V T plus epsilon multiplied by M T, ठीक है, where M T is equal to beta one times M T minus one plus one minus beta one times gradient of weight vector, and Vt is equal to beta 2 times V t minus 1 plus 1 minus beta 2 multiplied by gradient का स्क्वायर। ठीक है, अब अगर आपने पिछले दोनों वीडियोस देखे हैं, momentum का भी और AdaGrad का भी, तो आप शायद ये रिकॉग्नाइज कर पाओगे कि यहाँ पे क्या हो रहा है। सो, ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये जो इक्वेशन है, ये हमारा आ रहा है momentum से। Momentum में हम यही करते थे, ठीक है। और ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये जो इक्वेशन है, ये हमारा आ रहा है AdaGrad से, जहाँ पे हम इस वी टी टर्म को डिवाइड कर देते थे लर्निंग रेट के साथ, ठीक है। अब यहाँ पर बस एक चीज़ और आपको करनी है, after calculating this, these two, you have to do something called bias correction. So bias correction में आप क्या करते हो कि आप एम टी और वी टी कैलकुलेट करने के बाद एम टी हैट और वी टी हैट कैलकुलेट करते हो, जिसका फॉर्मूला ये होता है M T divided by one minus beta one T और V T hat is equal to V T divided by one minus beta two T. यहाँ पे टी है आपका ईपॉक नंबर। सो अगर आप फर्स्ट ईपॉक में कैलकुलेट कर रहे हो तो टी के बदले वन आएगा, सेकंड ईपॉक में टी के बदले टू आएगा, ठीक है। ये वाले टी की बात कर रहा हूँ मैं, बस नीचे वाले टी की, ठीक है, ऊपर वाले के बारे में बात नहीं कर रहा, ठीक है। Also beta one and beta two का वैल्यू क्या रहता है वो मैं आपको बता देता हूँ। बीटा वन का वैल्यू रहता है जनरली पॉइंट नाइन और बीटा टू का वैल्यू रहता है पॉइंट नाइन नाइन, और ये कॉन्फ़िगरेबल है, आप केराज में इसको एज पैरामीटर चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप ये कैलकुलेट करोगे, फिर आप ये कैलकुलेट करोगे, फिर आप ये कैलकुलेट करोगे, फिर आप ये कैलकुलेट करोगे और उसको इस फॉर्मूले में डाल दोगे, ठीक है।
लर्निंग रेट जो है सिंस ये चेंज होता रहता है you can start with a learning rate of point one और पॉइंट ज़ीरो वन कुछ भी चलेगा। आप वो ट्यून करके देख सकते हो। ADAM में बहुत ज़्यादा लर्निंग रेट को चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो ऑटोमेटिकली हैंडल हो जाता है, ठीक है? जो मेन चीज़ आपको यहाँ से समझनी है, वो ये है कि आपने क्या किया, आपने दो कोर आइडियाज़ पढ़े थे इसके पहले, एक था momentum और एक था लर्निंग रेट डी के आपने उन दोनों को अप्लाई कर दिया इन अ सिंगल फार्मूला ठीक है? ऑल्सो मैंने ये नहीं बताया कि बायस करेक्शन क्यों करना होता है। बायस करेक्शन इसलिए करना होता है because शुरू में एम टी और वी टी दोनों का ज़ीरो वैल्यू ज़ीरो होता है मतलब M of zero is zero V of zero is also zero तो शुरू में एक बायस आ जाता है, एकदम ज़ीरो के पास से स्टार्ट होता है, उसको ऑफसेट करने के लिए, उसको चेंज करने के लिए आप ये बायस करेक्शन करते हो। This is just the mathematical detail इसमें घुसने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आपको बस जो कोर आइडिया है वो समझना है, बाकी कोड तो आप सीधे केरास से चला ही सकते हो, ठीक है? तो I hope आपको ये पूरी चीज़ समझ में आई। Now I will show you the animation कि ADAM कैसा परफॉर्म करता है।
सो, ये रहा ADAM का एनिमेशन और मैंने फिर से स्पार्स वाला डेटा सेट लिया है जहाँ पर एक कॉलम स्पार्स है। एंड यू कैन सी ये एनिमेशन आपको दोनों बिहेवियर शो कर रहा है। फर्स्ट momentum का बिहेवियर आपको दिखा रहा है और दूसरा लर्निंग रेट डीके का भी आपको बिहेवियर दिखा रहा है, ठीक है? momentum जो ओरिजिनल था वो कुछ ऐसे काम कर रहा था, सी इधर से आ रहा था, बट हमारा जो ADAM है वो सेंटर से आ रहा है, मतलब ऑप्टिमाइज्ड है और इधर आकर के घूम रहा है, विच शोज की momentum का भी एक कंपोनेंट है हमारे इस एल्गोरिदम में। और ये सबसे पहले कन्वर्ज भी कर रहा है, कुछ ईपॉक्स पहले कन्वर्ज कर रहा है। हालाँकि यहाँ पर कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम में आपको उतना समझ में नहीं आएगा, but when you are working with a proper complex neural network जहाँ पे एक नॉन कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन हो रहा है, वहाँ पर ये एल्गोरिदम बहुत अच्छा परफॉर्म करता है।
So now comes the big question कि हमने पाँच छः टाइप के optimization टेक्निक्स पढ़े, इनफैक्ट कुछ और भी optimization टेक्निक्स होते हैं जैसे कि एडा डेल्टा, एन ADAM, ये सब हमने नहीं पढ़ा, बट uh, कौन सा हमें यूज़ करना चाहिए? सो इन मोस्ट केसेस अगर आप Deep Learning में काम कर रहे हो तो ADAM is a good starting point. आप ADAM चला के देखो, सी द रिजल्ट्स. अगर उससे अच्छा नहीं मिल रहा है तो you can try RMSprop. अगर आपके पास कभी कभी इस तरह से भी होता है कि momentum अच्छा परफॉर्म कर जाता है। सो इन शॉर्ट कोई क्लियर आंसर नहीं है, बट पिछले तीन चार सालों में जनरली ADAM ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स दे रहा है over different kinds of problems, तो ADAM is a good starting point, but you can always do hyper parameter tuning और आप चला के देख सकते हो कि आपको कौन सा चीज़ आपके डेटा पे सबसे अच्छा रिजल्ट दे रहा है, ठीक है। तो वर्डिक्ट मेरे हिसाब से इतना ही रहेगा कि start with ADAM and if you are not satisfied with the result, try RMSprop and then do hyper parameter tuning to check कौन सा सबसे अच्छा काम कर रहा है, ठीक है।